आज की इस वीडियो लेक्षर में हम लोग बात करेंगे और गेनिक केमस्टी में डिफरेंट फंक्शनल ग्रूप के टेस्ट के बारे में जो ट्रिक्स एंड कंसेप्ट दूँगा उससे आप इस पे बिज़ डाने वाले किसी प्रॉलम को बहुत इजली कर लोगे तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं हिंसबर्ग टेस्ट के बारे में तो ये टेस्ट किसलिए क्या जाता है वन डिग्री अमाइन तू डिग्री अमाइन और थ्री डिग्री अमाइन को डिस्टिंग्विश करने के लिए तो इसमें ट्रिस का पॉइंट क्या है कि हिंसबर्ग में ध्यान से देखो H और N और B ये तीन वर्ड आ रहे हैं H N के combination से अगर nitrogen के साथ 2 hydrogen है और 1 carbon है तो 1 degree amine हो जाएगा अगर nitrogen के साथ 1 hydrogen 2 carbon है तो 2 degree amine हो जाएगे अगर nitrogen के साथ 3 carbon है तो 3 degree amine हो जाएगे तो इसलिए H और N से relate क्या B for base, base में डालने पर 1 degree amine soluble हो जाएगे 2 degree in soluble रहेगा 3 degree reaction ही नहीं करेंगे तो ध्यान से समझो कहने का क्या point है तो सबसे पहले इस test के लिए जो reason है वह important है that is benzene sulfonyl chloride जैसे c double bond हो होता है तो carbonil बोलते हैं यहां पर S double bond हो है तो sulfonyl benzene sulfonyl chloride जरूरी नहीं कि आप यहीं लोग आप चाहो तो benzene पर कोई other group लगा सकते हैं जैसे methyl वेगर आप लगा सकते हो राइट तो यह reason fix हो गया है पूछा जाता है reason का formula structure यह सब ध्यान रखना पूछा जाता है और यह किसके लिए यूज होता है तो one degree two degree three degree amine को detect करने के लिए right कैसे work करता है यह very simple है जब आपका one degree amine होगा जहां से देखो one degree amine होगा तो उसके पास दो hydrogen होगे nitrogen के पास loan pair होने के जासे निकलियोफाइल का काम करेगा और यह sulfur के sulfonil वाले group पे attack कर देगा यह chlorine एक अच्छा living group पे बाहर चला जाएगा और यह compound बन जाएगा यहां पे nitrogen ने total पास एक hydrogen बच रहा है यह hydrogen बचने के वज़े से यह one degree two degree three degree separate हो जाते है यह hydrogen बहुत ही ज्यादा acetic हो जाएगा क्योंकि एस double bond हो दोनों साइड है resonance हो जाएंगे तो इसलिए जब मैं इसको base में डालूंगा तो क्या हो जाएगा soluble क्योंकि reaction हो जाएगी तो इसलिए one degree amine अगर हुआ तो आप पहले उसको क्या करेंगे बेंजीन सल्फोनीन क्लोराइट से रेक करेंगे और फिर जब base में डालेंगे तो soluble हो जागा इसमातला one degree हो सकता हो अगर two degree होगा तो अब यह hydrogen नहीं बचेगा राइट तो hydrogen नहीं बचेगा तो क्या हो जाएगा in Solubule reaction नहीं होगी और अगर three degree होगा तो reaction यहीं पे नहीं होगी क्यों क्योंकि यहाँ पर आपको यह hydrogen बचा नहीं है sacrifice होने के लिए जब आटेक कर देगा तो nitrogen चारवन बनाएगा पलस आएगा और sacrifice करने के लिए hydrogen नहीं है तो इसलिए very simple है यह right यह concept two degree में एक hydrogen sacrifice होकर के निकल जाएगा उसके बाद नहीं बचेगा इसलिए insoluble one degree में दो hydrogen है एक sacrifice होकर के चला जाएगा और एक बचेगा जो की बहुत जादा acidic है इसल इसलिए base में वह solubule जाएंगे three degree में hydrogen ही नहीं है इसलिए पहली ही reaction नहीं होगी तो इसलिए यह एक बहुत ही अच्छा reason है to detect one degree two degree and three degree और इसमें कोई confusion नहीं होना चाहिए next test is carbide amine test again यह amine chapter में second test है इससे श्रीफ और श्रीफ आफ one degree amine को test कर पाएंगे चाहे वो aliphatic हो या aromatic हो doesn't matter इधर आर alcohol group हो सकता है या aromatic वाला benzene हो सकता है but the thing is की one degree ही होना चाहिए उसकी reaction किस से कराना है chloroform से right in presence of basic medium यहाँ पे ethanolic qhb लिख सकता है that means alcohol in presence of base है थोड़ा heat करेंगे तो ध्यान से देखो क्या करना आपको यह दोनों hydrogen को आपको हटा लेना है यह दोनों hydrogen हटा लेना है rn और यह c को यहाँ पे लिया आना है तो क्या बन जाएगा rnc इसी को बोलते हैं isocyanide या फिर carbolemin इसलिए isocyanide या carbolemin टेस्ट होगे अब समझे नाइट्रोजन के दोनों hydrogen को हटा करके वहाँ पे chloroform का carbon c को attach कर देना है अब ध्यान से देखो यह potassium cl को लेकर के जाएगा तो kcl बन जाएगा आपका और यह hydrogen और यह OH water के form में आ जाएगे तो इसलिए by product भी clear होना चाहिए इस पर best more concept के question पूछ सकते हैं now reaction को balance करना हो तो दियान से देखो rn और c यह balance रहेगा 3 chlorine है तो इसलिए मुझे 3 potassium लेना परेगा 3 qh करना परेगा तो इधर 3 मुझे kcl भी करन दियान से देखो तो 3 OH हो गया 3 oxygen that means 3 oxygen 3 hydrogen है इधर 1 hydrogen है इधर 2 तो total 6 hydrogen है 3 oxygen है तो इधर मुझे 3 H2O करना परेगा तो यह भी 3 है यह भी 3 है यह भी 3 है बस यह cl वाला 3 से इन सम्में 3 3 कर देना इस पर best question mole concept के पूछे जा सकते हैं कि अगर इसका एतना gram लिया तो moles निकाल लो इसके कितने मिलेंगे इसके कितने इसके कितने इसके कितने से पूछा जा सकता है तो important point क्या है कि इसको isosyanide test that means ध्यान रहे है कि यहाँ पे जो nitrogen है वो carbon से attach होता है isosyanide है यह cyanide नहीं है राइट दूसरा 2 degree 3 degree amount dawns वो this reaction इसलिए हिंसबर्ग test से हम 3 degree amount को पैच्चान सकते हैं but करवाल amount test से शरिफ 1 degree को तूसरा इसका जो smell होता है वो fall smell होता है गंदा smell होता है तो यह ध्यान रखना है और इसमें एक बात और यह पूछा जाता है कि इस reaction में intermediate क्या है तो that is dichlorocarbene dichlorocarbene is the intermediate ccl2 एक vacant orbital होता है और यह lone pair right तो dichlorocarbene यह इसका intermediate होता है यह सारे point धान में करना है next is tolerance test और very important है यह tolerance test का दूसरा नाम silver mirror test है इसका जो रियेजेंट है वो silver in presence of ammonia ammonical silver भी बोल सकते हैं silver यहां पे plus one oxidation state में होता है now corn से functional group test दे सकते हैं तो only aldehyde देगा आपका ध्यान दे ketone यह test नहीं देता है only aldehyde or which can convert into aldehyde during the course of reaction for example जैसे यह aldehyde है चाहे वो aliphatic हो या aromatic हो दोनों देगा right तो यह दोनों test देंगे जैसे यहां पे ध्यान से देखो तो aldehyde group नहीं है तो बच्चे को लगता कि यह नही हो जाएगा hydrolysis होगा तो यह bond break हो जाएंगे different electron negative यहां पर OH जाएगा एक करन पर दो OH नहीं इस्टेफल होते हैं water bar जागा तो यह aldehyde group create हो जागा तो आप ध्यान से देखो अगर aldehyde group during the course of reaction हो रहे हैं तो यह शो करेंगे वैसे यह ध्यान से देखो तो यह inol है राइट यह hydrogen आपका यहां चला जागा double bond यहां shift हो जाएंगे तो again aldehyde बन रहा है तो अगर aldehyde का inol form है तो वो भी show करेंगे तो इसलिए ध्यान देना है aldehyde तो show करेंगे पलस इस type का कोई group हो या इस type के inol वाले जो aldehyde create कर सकते हैं तो वो सारे के सारे test देंगे तो point क्या है श यह ध्यान दे हो इस मानस अतलब basic medium आपको लेना है तो आपको क्या मिलेगा carboxylic acid वाला चुकि basic medium की रेट क्या हुआ इसलिए यहां पे हैच नहीं लगाएंगे minus के form में रहेगा और यहां पे जो silver plus 1 में था वो 0 में आ गया है इसलिए आपको अपना चेहरा दिखेगा इसल silver mirror test समझगीने के लिए water रहेंगे ammonia रहेगा तो इस पर आपको मोल concept के problem पूछे जा सकते हैं नाव हम कैसे ध्यान रखेंगे इसमें क्या क्या important point है वो ध्यान से देखो यहां पे carbon और hydrogen में you know carbon ज्यादा इलक्रो नेगेटिव है तो इस bond के जैसे इस पर minus 1 आएगा तो इस पर यहां पे minus 1 यहां पे plus 1 तो carbon में क्या change जाया है कि वो minus 1 से कहां गया है plus 1 में तो minus 1 से plus 1 में कैसे जा सकता है दो electron का change करके तो पूछा जा सकता है कि इस process में कितने electron को loss again हुआ तो 2 electron का इसलिए 2ag मुझे करना पड़ा यहां पे ध्यान से देखो right ammonia केतने हो गए 2 to the 4 इसलिए 4 ammonia आपको करना पड़ेगा right चुकि 3 OH था इसमें एक oxygen तो आप यहां पे attach कर दिए तो दो ही oxygen बचा इसलिए 2 water molecule तो reaction को रटना नहीं है ध्यान से समझते हुए question कैसे पूछा जा सकता है कि अगर इसका मैंने 2 moles लिया तो इसके कितने moles मिलेंगे या mass दे दे इस type से mole concept के problem बना रखना है कैसे क्या balance very simple carbon minus 1 से plus 1 में गया 2 electron का change इसलिए 2 AG क्योंकि AG यहां पे क्या हुआ है एक ही था जो plus 1 से 0 में गया right इसलिए मुझे 2 AG तो यहां 2 करना पड़ा total ammonia केतना हो गया 2 to the 4 इसलिए 4 करना पड़ा right और चुकि यहां पे 1 oxygen यहां पे अपने लिया तो 2 oxygen बचा इस पिर वो जो during the course of reaction aldehyde में convert होंगे यह test देते हैं next is failing test तो again यह aldehyde को test करने के लिए होता है यह test ketone नहीं देते हैं ध्यान दे ketone यह test नहीं देता है जैसे आपका silver mirror test ketone नहीं दे रहा था ध्यान दे यहां पे जो aromatic aldehyde that is benzaldehyde यह भी यह test नहीं देते हैं failing जबकि आपका जो silver mirror test है यह देता है राइट तो यह ध्यान रखना यह exception है यह नहीं देते हैं failing test failing जो है वो दो solution से मिलके बनावता है एक को बोलते है failing A एक को बोलते है failing B failing A में copper sulfate लेता है aqueous that means copper plus 2 में होना चाहिए failing B में जो है वो sodium potassium और इसको बोलते है tartaric acid से tartarate तो sodium potassium tartarate आपको ले carbon है दोनों corner वाले carbon पर carboxyl group होना चाहिए बीच में दो OH group होना चाहिए तो question क्या-क्या पुझा सकता है इसमें कितने chiral carbon है तो दो chiral carbon है यह भी पूछा जा सकता है राइट इसका ही एक और नाम है रोशील salt तो यह भी अब ध्यान में रखना point वह यह तो यह जो reagent है यह use होता है aldehyde को detect करने के लिए ketone यह test नहीं देता और aldehyde में भी benzaldehyde यह test नहीं देते हैं तो यह हो गया point now reaction क्या होती है तो again aldehyde लेना आपको और copper plus 2 aquos वाला basic medium में यह भी same वैसे ही तो आपको carboxylate inion मिलेंगे क्योंकि basic medium में copper plus 1 मा जाएगा plus 2 से plus 1 मा जाएंगे और water मिलेंगे यह जो co2 है इसका color होता है red brown तो reddish brown precipitate आ रहा है that means आपका confirmation हो गया कि aldehyde और वो भी कैसा aliphatic aromatic यह test नहीं देता अब यहाँ पर again point जो ध्यान देना वो क्या है जो भी बताया था आपको क्योंकि hydrogen less electron negative है तो यह minus 1 में है और यह यहाँ पर plus 1 में दो electron का change हुआ इसलिए यहाँ पर द्यान से देखो copper plus 2 copper plus 1 में जा रहा है इसलिए मुझे 2 लेना परा ताकि 2 electron का change हो right तो यह 2 क्यों आया यह clear होना चाहिए यह balancing हो गया next is कि एक oxygen तो आपने यहाँ पर ले लिया right और उसके लाबा चार oxygen बचे जिसमें एक oxygen यहाँ तो इसलि साथ आपने लिया तो तीन बचे इसलिए three water इसलिए वहाँ five करना पर है तो यह five क्यों आया यह three क्यों आया बाकी तो one one है क्योंकि अगर more concept के question पूचे जाएं तो आप easily कर लेंगे तो यह failing test हुआ alcohol के लिए दो important test है एक leucas test जिसमें reagent zinc chloride in presence of hessial लेते हैं तो अगर one degree alcohol होगा तो यह reaction very slow होगी क्योंकि one degree carbocatine unstable होते है तो इसलिए यह reaction slow होगी काफी time के बाद आपको turbidity देखने को मिलेगा या हो सकता है ना भी मिले but two degree alcohol होगा तो पांच मिनट के अंतर में आपको दिख जाएगा turbidity that means नीचे precipitate जमाऊंगे क्योंकि two degree carbocatine stable होते हैं और three degree अगर alcohol हुआ तो बहुत ही जल्दी आपको turbidity देखने को मिलेगी क्योंकि three degree सबसे जाधे stable होते हैं तो यह carbocatine के stability से related है उस case में हो सकता आपको zinc chloride ना भी यूज करना पड़े क्योंकि easily reaction हो जाएगी zinc chloride यहाँ पर catalyst का काम करता है वो करता क्या ECL को ले लेता है तो जिससे क्या बहुत होते हैं जिसको यह water के form में बाहर जाता है कार्वकाटान बनता राइट और फिर CL लग जाते हैं ओएज की जगा तो यह लिकास test है तो इ easily पैचान सकतो 1 degree बहुत slow reaction होगा टर्बीटी आपको देखने को ना मिले हो सकता है 2 degree में 5 मिनट के अंदर में 3 degree अगर होगा तो quickly तो इससे तीनो टाइप के alcohol आप distinguish कर सकते हैं बट जो seric ammonium nitrate test है that is can test C से seric A से ammonium N से nitrate तो इससे आप alcohol को detect तो कर सकतो बट वो 1 degree होगा 2 degree वो नहीं बता सकते हो क्योंकि तीनों reaction देंगे करना क्या है इसमें ammonium बोला तो ammonium ले ले लेना है seric C ये D block वाले right nitrate तो ये actually complex होगा जहां पर ये plus 4 oxidation state में है और alcohol जो है यहां पर जिसके पास loan pair है ये as a ligand का काम करेगा तो दो nitrate को replace करके ये खुद आ जाएंगे right अंदर में और वो दो nitrate ये ammonium के साथ आपका NH4 NO3 बना लेगा तो इसका color जो होता है वो wine red या pink color होता है ज test important है जो जो श्रीफ और श्रीफ alcohol के लिए यूज होता है द्यान दे फिनॉल के लिए ये सब test यूज नहीं होते है नेक्स्ट फिनॉल के लिए जो test है वो very very important है neutral FeCl3 लेते हैं जहां पर आरन प्लस 3 में that means क्या हो गया ये फेरिक वर्ड यूज करेंगे क्योंकि आरन का highest oxidation state ह हो गया neutral condition में लेना आपको फिनॉल लो या फिनॉल के derivative उस पर कोई अगर group लगा दिये तो भी कोई बात नहीं है तो इनकी reaction होगी करना क्या है चुकि ये deep block के हैं और ये oxygen का जो loan pair है वो as a ligand का का काम करेगा तो एक complex बनाना है आरन पलस 3 में होगा तो 6 coordination number वाले complex बना देना तो ये 6 molecule लेकर के उसको एक square bracket में coordination compound बना देना आरन पलस 3 में क्योंकि ये neutral था तो ये पलस 3 या वो 3 CL को आपचाओ तो पलस 3 हटा करके 3 CL 3 भी कर सकतो तो इसका जो color है वो violet color आता है इससे test हो जाता है तो phenol को test करना हो तो phenol में neutral FeCl3 डाल दो अगर violet color आ तो that means वो phenol है ध्य video lecture में ने बना रखा है तो ये जितने test बता है 99% question इसी में साइगा बेटा इसलिए इसको अच्छे से कर लो इसके बाहर कुछ नहीं है thank you